दोस्तों, railway recruitment board non technical popular category के लिए बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन है। भोपाल रीजन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। आप लोगों के लिए मुश्किल बहुत ज़्यादा होगी अगर आप सिलेक्टेड मटेरियल नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अगर आप पढ़ते रहेंगे और आपको पता नहीं होगा कि क्या जो चीज़ें हैं जो आ सकती हैं और क्या वो चीज़ें हैं जो नहीं आ सकती हैं। तो दोस्तों, हम आपको वो पढ़ाएँगे जो आता है एग्ज़ाम में, जिससे आपको नंबर मिलेंगे। तो हम लोग उसी को लेके चलने वाले हैं। 500 एम सी क्यूज़ की हमारी सीरीज रहेगी और बिल्कुल न्यू जो पाठ्यक्रम है RRB NTPC का सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग लेके चल रहे हैं। दोस्तों, हम लोग लगातार तैयारी कर रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स सेलेक्ट हुए हैं। कई सारे हमारे अगर हम बात करें तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में, भोपाल में, इंदौर में, नगर निगम में, खंडवा में, कई सारी जगह दोस्तों हमारे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। और अभी आप देखेंगे कि टीईटी का जो रिजल्ट आएगा एमपी टीईटी का, उसमें भी काफ़ी सारे हमारे वर्ग एक के और दो के नए-नए शिक्षक बनेंगे। डेफिनेटली मुझे इंतज़ार रहेगा आप सभी लोगों का, जिन लोगों को, जो लोग सेलेक्ट होंगे, जो लोग टीचर बनेंगे, उन सभी का मुझे इंतज़ार रहेगा। और आप लोग भूलिएगा मत, जो आप लोगों ने कहा था कि आप लोग ज़रूर हमें बताएंगे, जैसे भी आपको सफलता मिलेगी निश्चित रूप से आप हमें बताएंगे। तो दोस्तों, RRB के लिए भी हम लोग चाहते हैं कि आप लोगों को सफलता मिले। पद थोड़े से कम हैं तुलना करें अगर हम आवेदनों से, क्योंकि आवेदन है 1.6 करोड़, पद है सिर्फ 35,000। लेकिन दोस्तों, हमारी तैयारी ही देती है हमें धार, क्योंकि अगर हमें फतेह करना है मैदान को तो निश्चित रूप से अपनी तैयारी को ही धारदार बनाना होगा और उसी दिशा में हमारा ये प्रयास आपके लिए रहेगा। तो मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ा प्रयास अब हम लोग करने जा रहे हैं। तो आप लोगों के लिए एक बड़ा प्रयास करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। RRB NTPC के बारे में एमसीक्यूज़ आप लोगों के लिए आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं प्रमुख दिवस का ये पहला वीडियो जो आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लोग जान लेते हैं। दोस्तों, अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे एग्जाम्स की, RRB NTPC, RRB junior engineer, railway recruitment जो भी है ग्रुप डी की, और इसमें दोस्तों MPPariksha App के माध्यम से आप ऑनलाइन प्रैक्टिस कर सकते हैं, पेपर जो है अपने मोबाइल पर दे सकते हैं और इससे जो आपकी तैयारी है बहुत ही अच्छी हो जाएगी। हमारा कोड GURMGOV40 यूज़ करके 40% की छूट आप प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों, MPPariksha App को डाउनलोड करने की लिंक नीचे दी गई है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, आप UNACADEMY- के माध्यम से टीईटी की तैयारी भी कर सकते हैं।
और दोस्तों चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 6 मई, 7 मई, 8 मई, 9 मई। तो देख लेते हैं इस प्रश्न का क्या उत्तर है। दोस्तों आमतौर पर यह प्रश्न पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, कई सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। तो करेक्ट आंसर है 9 मई। 9 मई को मनाया जाता है एशिया के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्म दिवस। और रविंद्र जयंती को लोकप्रिय रूप से पोचिसी बोईसख कहा जाता है और पूरे पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में औपचारिक रूप से जश्न मनाया जाता है। उन्होंने 2230 से अधिक गीतों की रचना की। उनके गीतों को रविंद्र गीत कहा जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत और बांग्लादेश के राष्ट्रीय गानों की रचना की। टैगोर पश्चिम में भारतीय संस्कृति को पेश करने में अत्यधिक प्रभावशाली थे और उन्हें आमतौर पर आधुनिक भारत के उत्कृष्ट रचनात्मक कलाकार के रूप में जाना जाता है। टैगोर की बंगाली कविताओं के अंग्रेजी अनुवाद गीतांजलि के लिए उन्हें 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। उनके साहित्य का अंग्रेजी, डच, जर्मन, स्पेनिश और अन्य यूरोपीय भाषाओं में अनुवाद किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन ले लेते हैं। अभी हाल ही में मनाया गया है विश्व थिएटर दिवस और ऑप्शंस आपके सामने है 25 मार्च, 26 मार्च, 27 मार्च, 28 मार्च। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हम लोग देख लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है 27 मार्च। थिएटर दिवस जो मनाया जाता है 27 मार्च को मनाया जाता है। देख सकते हैं आप यहाँ पर विश्व थिएटर दिवस 27 मार्च को मनाया जाता है। ये अंतर्राष्ट्रीय थिएटर संस्थान द्वारा मनाया जाता है। पहली बार विश्व थिएटर दिवस का संदेश जीन कास्टेव द्वारा 1962 में लिखा गया। उसके बाद से यह हर बार 27 मार्च को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य थिएटर कला का संपूर्ण विश्व में प्रचार प्रसार करना है। 2018 थिएटर दिवस मैसेज नीना ली एक्विने ने दिया। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई, 22 जून। देख लेते हैं इस प्रश्न का करेक्ट उत्तर। तो करेक्ट उत्तर है 22 मई। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है दोस्तों। इसका उद्देश्य जैव विविधताओं की सुरक्षा करना। तो दोस्तों यहाँ पर जो उत्तर लिखा है 22 मार्च, ये वाला गलत है, लेकिन सही उत्तर है 22 मई। तो ये मनाया जाता है 22 मई को। विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं 18 मार्च, 19 मार्च, 20 मार्च, 22 मार्च। तो करेक्ट उत्तर है 20 मार्च। विश्व गौरैया दिवस 20 मार्च को मनाया जाता है। गौरैया की घटती जनसंख्या को लेकर दोस्तों ये घटती संख्या जो है उसको लेकर मनाया जाता है दोस्तों, उसको बढ़ाने के लिए। और साल 2010 में पहली बार गौरैया दिवस मनाया गया था। रिपोर्ट्स के अनुसार गौरैया की संख्या में करीब 60 फीसदी तक कमी आ गई है। इस दिवस का उद्देश्य गौरैया का, गौरैया चिड़िया का संरक्षण करना है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, विश्व मौसम दिवस कब मनाया जाता है? 23 मार्च, 24 मार्च, 23 अप्रैल, 24 अप्रैल। तो देख लेते हैं इस प्रश्न का करेक्ट उत्तर। इसका करेक्ट उत्तर है 23 मार्च। 23 मार्च को मनाया जाता है विश्व मौसम दिवस। वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की जो स्थापना हुई थी वो 23 मार्च को हुई थी, इसलिए दोस्तों मनाया जाता है यहाँ पर तेईस मार्च को जो भी अगर हम बात करें तो विश्व मौसम दिवस। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल कैडेट कोर डे कब मनाया जाता है? 21 अक्टूबर, 23 नवंबर, 25 दिसंबर, 31 जनवरी। तो करेक्ट उत्तर है हमारा 23 नवंबर। 23 नवंबर को मनाया जाता है नेशनल कैडेट कोर डे। तेईस जन तेईस जो है नवंबर को ही पहली बार एनसीसी की स्थापना के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर, और ये है बिकनी डे किस देश में मनाया जाता है? यहाँ पर देख लेते हैं ऑप्शंस। तो करेक्ट उत्तर है हमारा जापान। जापान में मनाया जाता है बिकनी डे, ठीक है, एक मार्च को मनाया जाता है। एक मार्च उन्नीस सौ चौवन को हाइड्रोजन बम पीड़ित परीक्षण में पीड़ित लोगों के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? एक मई, तीन मई, बाईस मई, ग्यारह मई। दोस्तों कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो करेक्ट उत्तर है हमारा तीन मई। तीन मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस, और इसका निर्णय यूनेस्को ने उन्नीस सौ इक्यानवे में संयुक्त राष्ट्र के जन सूचना विभाग ने मिलकर लिया था। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग लेते हैं क्वेश्चन, भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो करेक्ट उत्तर हमारा यहाँ पर सात दिसंबर को मनाया जाता है भारत में झंडा दिवस। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन ले लेते हैं, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? सत्रह दिसंबर, बाईस, बीस या पच्चीस दिसंबर। तो करेक्ट आंसर है हमारा बाईस दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय गणित दिवस। ये जो मनाया जाता है प्रसिद्ध गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के जन्मदिन पर मनाया। और दोस्तों अब कुछ क्वेश्चंस हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर जनवरी से, तो ये क्वेश्चंस भी आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? नौ जनवरी, चार जनवरी, दस जनवरी या पंद्रह जनवरी? करेक्ट आंसर है नौ जनवरी। नौ जनवरी के दिन मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। वर्ष 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत 9 जनवरी के दिन आए थे। देश का पंद्रहवां और उत्तर प्रदेश का पहला प्रवासी भारतीय दिवस बनारस में मनाया गया इक्कीस से तेईस जनवरी तक। दोस्तों ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो पंद्रहवां है वो कहाँ पर मनाया गया है। कुष्ठ निवारण अभियान दिवस किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों ऑप्शन आपके पास दस जनवरी, ग्यारह जनवरी, बारह जनवरी या तेईस जनवरी। तो करेक्ट आंसर हमारे पास है तेईस जनवरी। कुष्ठ रोग की अगर हम बात करें तो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्राई नामक जीवाणु से होता है। लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिन कुष्ठ निवारण दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर इंडियन आर्मी डे यानी कि भारतीय थल सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? बारह जनवरी, तेरह जनवरी, चौदह जनवरी या पंद्रह जनवरी। तो करेक्ट आंसर हमारे पास है पंद्रह जनवरी। वैसे तो थल सेना की स्थापना ईस्ट इंडिया कंपनी ने सत्रह सौ छिहत्तर में कर दी थी, लेकिन भारतीय थल सेना की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। तो पंद्रह जनवरी के दिन स्वतंत्रता मिलने के बाद दोस्तों अगर हम बात करें तो ये मनाया जाता है भारतीय थल सेना दिवस। लाला लाजपत राय की जयंती कब मनाई जाती है? पच्चीस, पंद्रह, अट्ठाईस या तीस जनवरी। देख लेते हैं करेक्ट आंसर है अट्ठाईस जनवरी, यानी पंजाब केसरी के रूप में जाना जाता है, लाला जी के नाम से भी जाना जाता है। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गरम दल के नेता थे। इन्हें पंजाब केसरी की उपाधि भी मिली थी। इनका जन्म अट्ठाईस जनवरी अठारह सौ पैंसठ में हुआ।
दोस्तों नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन ले लेते हैं, महात्मा गांधी स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी, अट्ठाईस जनवरी, तीस जनवरी या ग्यारह जनवरी? तो करेक्ट आंसर है तीस जनवरी। तीस जनवरी को महात्मा गांधी को महात्मा की जो उपाधि थी वो दी थी रविन्द्रनाथ टैगोर ने और राष्ट्रपिता की उपाधि सुभाष चंद्र बोस ने दी थी। ये तीस जनवरी को नहीं दी थी, लेकिन तीस जनवरी को उनकी हत्या कर दी गई थी नाथूराम गोडसे ने, और इस दिवस को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो ये है विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये करेक्ट आंसर है हमारा दस जनवरी। दोस्तों याद रखिए दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। चीनी के बाद ये दूसरे नंबर की बड़ी भाषा है। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को नागपुर में हुआ था। सम्मेलन याद रखिएगा, सम्मेलन हुआ था। दिवस दोस्तों मनाया गया था दो हज़ार छह में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के द्वारा। और मैं आपको बता दूं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती कब मनाई जाती है? तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं तेईस जनवरी, चार जनवरी, ग्यारह जनवरी, छब्बीस जनवरी। तो करेक्ट आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर है आपका तेईस जनवरी। इनका जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे में ओडिशा के कटक में हुआ था। और चार जनवरी की अगर हम बात करें तो लुई ब्रेल दिवस मनाया जाता है, क्योंकि लुई ब्रेल ने उन्नीस सौ उनतीस में नेत्रहीनों के लिए छः बिंदुओं वाली ब्रेल लिपि बनाई थी। दोस्तों नेक्स्ट हमारे पास रहा लाल बहादुर शास्त्री स्मृति दिवस, ग्यारह जनवरी, दस जनवरी, बारह जनवरी या अट्ठाईस जनवरी। तो करेक्ट आंसर ग्यारह जनवरी। लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे नंबर के प्रधानमंत्री थे। अपनी मृत्यु तक लगभग अट्ठारह महीने भारत के प्रधानमंत्री रहे। ताशकंद समझौते के बाद ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद में दिल का दौरा पड़ने से उनका निधन हो गया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों, जनवरी के हमारे हो जाते हैं डेज, तो आप लोग याद रखिएगा दोस्तों। ये RRB NTPC में डेफिनेटली RRB NTPC एसएससी किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिएगा, और अगर चाहते हैं इसी प्रकार के वीडियोस तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you, thank you very much.